कुरवाई बीना रोड पर टोल प्लाजा लोगों की समस्या का केंद्र बना हुआ है JIS कारण वाहन चालकों को आने-जाने में समस्या का सामना करना पड़ रहा है तोल प्लाजा से निकलने में दो पहिया वाहनों के लिए बहुत ही कम जगत छोड़ रखी है जिससे चालोकों को बाइक निकालने में काफी समस्या होती है ऐसे में दुरगटना होने की संभावना बनी रहती है कुछ समय पूर्वत तीन पहिया वाहन चालोकों से भी टोल टेक मिली वाश्रूम में भी गंदगी और ना ही कंप्लेंट डजिस्टर महाँ पर उपलब्द था पत्रकारों ने इन समस्याओं पर टोल प्लाजा मैनेजर से बात करनी चाही तो वो पत्रकारों के सवालों से बचते हुए नजर आए बाद में साइट इंचार्ज आदित कुमार पत्रकारों से वारता की कुरवाई से शानु खान की रिपोर्ट पहले तो आपने आटो वालों से पैसा लिया अभी कुछ जिन पहले प्रिवीर पहले त्री वीडर पहले त्री वीलाग वालों से 25 छे दो आदार वाई 24 इंडू 7 चलती है एंबूलेंस कम से कम तीन ड्राइवर होना चाहिए तो जो जो वाच रूम है उसकी ऐसी कंप्लेंट आ रही है कि साफसफा ही नहीं रहती है कॉंप्लेंट रजिस्टर है अगर आदमी को या कोई कंप्लेंट करना हो तो किस से करेगा तो उसके एक मैंटन रिजिस्टर तो होता है क्या पूरूफ रहेगा कि हमने कंप्लेंट किये आपका यह आपका काम है टोल मेंजर काम है टोल वालों काम है कि तरफ से जो कंप्लेंट रेइस्टर आता होगा वह कहां पर आपका आपका यह इसा है नीचे है आप बताती है और दूसरी चीज बूद बन है दो बूद बन है आपके यह क्यों बन है तो मैं इसका इसको यूज नहीं करते हैं कब अधे को देखने को मिलता है का यहां कि आपको ब आपके लाका है चाहिए यह पीना कसी को हारा हुआ है आपने जो आटो वाले से आमाउन लिया ता आपने उनका बाप इसकी है इसके बारे मेरे को जानकारी नहीं है और प्रिशार्शन के उसमें पहुचा तो तुरंट उसको रोग दिया गया जब उपर से क्लियर नोटिफिकेशन नहीं था तो आपने फिर क्यों प्रिशार्शन आप देख रहे हमारा चैनल S.W.24 News हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब परें और पास में लगें टेल आइकोन को दबाना बिलकुल भी ना भुलें